सिधार शुकला के निधन को चोदा दन हो गए हैं लेकिन शेहनाज गिल अभी भी इस गम से खुद को निकाल नहीं पा रही है सिधार के अंतम संसकार के दोरान उनकी जो तस्वीरे सामने आई वो लोगों से भुलाए नहीं भूली जा रही सिधार से बहुत प्यार करने वाली शेहनाज गिल खुद को अब अकेला महसूस कर रही है शेहनाज के पता संतोक सिंग गिल से भी बेटी के हालत नहीं देखी जा रही इसलिए अपनी बेटी के लिए उन्होंने एक बड़ा कदम उठाते हुए एक फैसला लिया है जिसे उनकी बेटी के चहरे पर मुस्कान आ सके शेहनाज गिल का दुखद हाल देख पता संतोक सिंग गिल ने बेटी के चहरे पर मुस्कान लाने की हर संभोग कोशिश की है हाल ही में उन्होंने अपने हाथ पर बेटी के नाम का टैटू बनवाया उनके टैटू की तस्वीरे भी शोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रही है तस्वीर में आप देख सकते हैं कि इस टैटू में प्रातना के लिए दोनों एक जोड़े और साथ-साथ गुलाब भी बना हैं मैं बीच में शैनाज गल का नाम लिखा है पीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस दुखत समय से शैनाज को बाहर निकालने के लिए सिध्धार्ट की माँ उनका पूरा खयाल रख रही है दरसल ऐसी खबरे हैं कि शैनाज ना किसी से बात कर रही है वो अकेले गुमसुम रहती है दुरान शैनाज शैनाज इस गव में अकेले ही अपना जीवन बिताए पॉलिवर ड्राइफ की रिपोर्ट के अनुसार रीता शैनाज को काम पर वापस जाने के लिए मोटिवेट कर रही है वो उन्हें दोस्तों से मिलने के लिए बोल रही है ताकि वो अपने दुख को भूल कर काम पर फोकस कर सके